दोस्तों आज हमारी MS Access की 6 क्लास है। मैंने आपको 5th class में सिखाया था MS Access में डाटा को सॉर्ट करने के लिए असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑप्शन का यूज कैसे करते हैं। दोस्तों आज की क्लास में आपको सिखाने वाला हूं MS Access में फाइंड और रिप्लेस ऑप्शन का यूज कैसे करते हैं। दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, अगर आपने वर्ड एक्सेल के अंदर फाइंड और रिप्लेस ऑप्शन का यूज किया हुआ है तो वर्ड एक्सेल में फाइंड और रिप्लेस ऑप्शन का यूज करने का तरीका अलग है और MS Access में फाइंड और रिप्लेस ऑप्शन का यूज करने का तरीका अलग है। तो MS Access के अंदर फाइंड और रिप्लेस ऑप्शन का यूज कैसे करते हैं जानने के लिए इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें। और आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर दें। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों MS Access के अंदर मैंने यहाँ पे एक डाटाबेस बना रखा है कंपनी नाम का और इसमें एक टेबल बना रखा है एम्प्लॉय रिकॉर्ड के नाम से, और इसमें मैंने कुछ एंट्री किया हुआ है, जैसे यहाँ पे एम्प्लॉय कोड है, एम्प्लॉय नेम है, डेजिग्नेशन और सैलरी। यहाँ पे टोटल 4 कॉलम है। तो मान लीजिए यहाँ पे जो एम्प्लॉय नेम का कॉलम है, मुझे इसमें से किसी एक नाम को फाइंड करना है। तो फाइंड करने के लिए MS Access में होम टैब के अंदर यहाँ पे दिया हुआ फाइंड का ऑप्शन, जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे फाइंड एंड रिप्लेस का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। इस डायलॉग बॉक्स को ओपन करने के लिए आप कीबोर्ड से Ctrl F की भी प्रेस कर सकते हैं। दोस्तों शॉर्टकट की सभी सॉफ्टवेयर में सेम ही होता है, चाहे वर्ड हो, एक्सेल हो, MS Access हो या फिर कोई भी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हो। और ऐसे दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ है रिप्लेस का ऑप्शन है, आप माउस से इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे ओपन हो जाएगा फाइंड एंड रिप्लेस का डायलॉग बॉक्स है। चाहे यहाँ पे फाइंड पे क्लिक करें या फिर रिप्लेस पे क्लिक करें, आप इस वाले डायलॉग बॉक्स के अंदर फाइंड का भी यूज कर सकते हैं और रिप्लेस का भी यूज कर सकते हैं। और दोस्तों रिप्लेस की शॉर्टकट की होती है Ctrl H। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे फाइंड वाले ऑप्शन का यूज कैसे करते हैं। मान लीजिए दोस्तों यहाँ पे ये जो नाम की लिस्ट है, मैंने पहले इस वाले कॉलम में क्लिक कर दिया और यहाँ पर मुझे सर्च करना है कि रामपाल किसका नाम है, ठीक है। तो ये जो यहाँ पे दिया हुआ फाइंड what box, पहले मुझे यहाँ पे फाइंड पे क्लिक करना है, ठीक है। मैंने इस पर क्लिक कर दिया और यहाँ पर फाइंड what वाले बॉक्स में मैं यहाँ पे नाम टाइप कर देता हूँ। जैसे यहाँ पे टाइप कर दिया मैंने रामपाल और यहाँ पर मैंने फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक किया। देखिए यहाँ पे जहाँ भी नाम था वो हमारा सर्च होके आ गया है। मैं दोबारा से यहाँ फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पे क्या मैसेज आ रहा है कि Microsoft Access finish searching the record, मतलब इसके बाद कहीं भी रामपाल लिखा हुआ नहीं है। तो आपको यहाँ पे फाइंड वर्ड समझ में आ गया। इसके नीचे दोस्तों नीचे दिया हुआ है लुक इन, इसके अंदर यहाँ पे दो ऑप्शन होते हैं, एक दिया हुआ करंट फील्ड और एक दिया हुआ है करंट डॉक्यूमेंट। करंट फील्ड का मतलब होता है कि हमने जिस कॉलम में क्लिक किया हुआ है, हम जो भी यहाँ पे फाइंड करेंगे सिर्फ उसी कॉलम से ही फाइंड करेगा। जैसे मैं आपको एग्जांपल में दिखाता हूँ। मान लीजिए मैंने यहाँ पे एम्प्लॉय कोड वाले कॉलम पे क्लिक कर दिया और यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ कोई एक नाम, जैसे यहाँ पे टाइप कर दिया मैंने पूनम, ठीक है। अभी मैंने क्लिक किया हुआ है एम्प्लॉय कोड वाले कॉलम में और जैसे यहाँ पे फाइंड नेक्स्ट में क्लिक करता हूँ, आपके सामने यहाँ पे एक मैसेज आ रहा है Microsoft Access finish searching the record है, मतलब कहीं भी ये नाम हमें नहीं मिला, क्योंकि दोस्तों हमने यहाँ पे यूज किया हुआ है लुकिंग इन के अंदर करंट फील्ड है। इसका मतलब ये होता है कि हमने जिस कॉलम पे क्लिक किया हुआ है उसी कॉलम से ये फाइंड करेगा। तो उस कॉलम में तो सिर्फ नंबर टाइप किया हुआ है, उसमें तो कोई नाम है नहीं, तो यहाँ पे नाम कैसे फाइंड करेगा। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ एम्प्लॉय नेम में, ठीक है, और यहाँ पे फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ तो देखिए तुरंत यहाँ पे नाम को फाइंड कर लिया। तो लुकिंग के अंदर आपको करंट फील्ड समझ में आ गया लेकिन दोस्तों यहाँ पे अगर हम किसी भी कॉलम में क्लिक करें, देखिए मैं यहाँ पे कहीं भी किसी भी कॉलम में क्लिक कर देता हूँ। अगर मैं यहाँ पर करंट फील्ड की जगह पर क्लिक करता हूँ करंट डॉक्यूमेंट पर, ठीक है, तो करंट डॉक्यूमेंट का मतलब होता है कि जितने भी हमने कॉलम बनाया हुआ है उसमें से किसी भी कॉलम में जो भी यहाँ पे हम फाइंड करना चाहे हम कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी मैंने यहाँ पे क्लिक किया हुआ है सैलरी वाले कॉलम में, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और मैं यहाँ पे कोई एक नाम टाइप कर देता हूँ, नाम चेंज कर देता हूँ। जैसे यहाँ दे दिया मैंने अमन कुमार, ठीक है, यहाँ पे नाम टाइप कर दिया। और अभी मैंने यहाँ पे लिया हुआ है लुकिंग के अंदर करंट डॉक्यूमेंट, और यहाँ पे जैसे ही फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे जो हमारा नाम है ये फाइंड हो गया। क्योंकि करंट डॉक्यूमेंट का मतलब होता है कि यहाँ पर इस टेबल के अंदर जितने भी हमने रिकॉर्ड की एंट्री किया हुआ है पूरे रिकॉर्ड में कहीं से भी ये फाइंड कर सकता है। तो आपको यहाँ पे फाइंड वर्ड बॉक्स समझ में आ गया और यहाँ पे लुकिंग के अंदर करंट डॉक्यूमेंट और करंट फील्ड आपको समझ में आ गया। करंट फील्ड मतलब एक कॉलम और करंट डॉक्यूमेंट मतलब ऑल कॉलम। चलिए इसके बाद नीचे यहाँ पे दिया हुआ है मैच का ऑप्शन। इसमें देखिए इसमें तीन ऑप्शन दिए हुए हैं, any part of field, whole field और स्टार्ट ऑफ फील्ड। दोस्तों यहाँ पे जो पहला ऑप्शन दिया हुआ है एनी पार्ट ऑफ फील्ड, इसका काम होता है अप्रोक्सी मैच, मतलब जो भी यहाँ पे हम नंबर टाइप करेंगे या फिर नाम टाइप करेंगे उसमें से पूरा नाम नहीं, अगर स्टार्टिंग का कोई भी नाम मैच हो जाता है या नंबर मैच हो जाता है तो वो फाइंड करके दिखा देगा ये नंबर यहाँ पे मैच हो रहा है। जैसे मैं आपको करके दिखाता हूँ, यहाँ पे होल फील्ड की जगह पर मैंने कर दिया एनी पार्ट ऑफ फील्ड और यहाँ पर मैं नाम की जगह पर कर देता हूँ जैसे मान लीजिए 200 और यहाँ पे क्लिक करता हूँ मैं फाइंड नेक्स्ट पर, ठीक है। ये देखिए तो फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक किया तो 200 यहाँ पे सैलरी वाले ऑप्शन में यहाँ पे फाइंड हो रहा है, ठीक है। ऐसे मैं यहाँ पे करता हूँ फाइंड नेक्स्ट, तो यहाँ पे भी देखिए 200 यहाँ पे फाइंड हो रहा है। ऐसे यहाँ पे फाइंड नेक्स्ट करता जाऊंगा तो जहाँ जहाँ भी 200 मिलेगा ये उसे फाइंड करता जाएगा। ये देखिए अब मान लीजिए मैंने यहाँ पे एम्प्लॉय कोड वाले कॉलम पे क्लिक कर दिया और यहाँ पे मैं कर देता हूँ करंट फील्ड, मुझे इसी कॉलम में फाइंड करना है और यहाँ पे एनी पार्ट ऑफ फील्ड की जगह पर मैं कर देता हूँ होल फील्ड। होल फील्ड का मतलब हो गया कि पूरे फील्ड में जहाँ भी 200 आपका मैच करेगा वो आपको फाइंड करके दिखा देगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने 200 टाइप किया हुआ है और यहाँ फाइंड नेक्स्ट में क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पे फाइंड हो गया। और ऐसे यहाँ पे दोबारा मैं क्लिक करता हूँ फाइंड नेक्स्ट पर, तो अब यहाँ पे मैसेज क्या आ रहा है कि Microsoft Access finish searching the record. इसके बाद 200 की कहीं भी एंट्री नहीं है। तो होल फील्ड का काम ये होता है कि जो भी यहाँ पे हम फाइंड करेंगे वो पूरे फील्ड में जहां भी मैच करेगा बिल्कुल एग्जैक्ट है तो वो आपको दिखा देगा। चलिए इसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन और दिया हुआ है स्टार्ट ऑफ फील्ड। मैं यहाँ पे करंट फील्ड की जगह पर यहाँ कर देता हूँ करंट डॉक्यूमेंट। देखिए ये आपकी मर्जी है, आप एक कॉलम में सर्च करना चाहते हैं या पूरे कॉलम में। तो मैं यहाँ पे करंट डॉक्यूमेंट लिया हूँ, इसका मतलब कि मैं पूरे कॉलम में जितने भी कॉलम बने हुए हैं सभी में से फाइंड करना चाहता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे ये आपकी मर्जी है कि आप किसमें फाइंड करना चाहते हैं। तो अब मैंने यहाँ पे लिया हुआ है स्टार्ट ऑफ फील्ड। इसका मतलब ये होता है कि पूरे फील्ड में जो भी यहाँ पे हम फाइंड करेंगे स्टार्टिंग में जहाँ जहाँ पे मैच करेगा वो आपको दिखा देगा। जैसे देखिए मैंने यहाँ पे फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक किया तो यहाँ पे स्टार्टिंग में 200 मैच हो गया तो यहाँ पे दिखा दिया। ऐसे यहाँ पे फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक किया तो यहाँ पे 200 मैच हो रहा है, ये भी आपका दिखा दिया। जैसे मान लीजिए यहाँ पे जो नंबर दिया हुआ है, ये जो सैलरी दिया हुआ है, स्टार्टिंग में जिसके भी सैलरी में 200 मैच करेगा वो आपको फाइंड करके दिखा देगा। मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए यहाँ पे मैं नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाता हूँ। तो इसके बाद अभी यहाँ पर किसी भी कॉलम में 200 नहीं है। यहाँ पे 200 दिया हुआ है, देखिए यहाँ पे 32,000 है, तो 32,000 में 200 क्या है, स्टार्टिंग में नहीं है, पहले यहाँ पे 3 है उसके बाद 2 है। तो यहाँ पे जो स्टार्ट ऑफ फील्ड का मतलब हो गया कि बिल्कुल स्टार्टिंग से जो भी एंट्री किया हुआ है उसके स्टार्टिंग में अगर 200 है तो वो आपको फाइंड करके दिखा देगा। तो आपको यहाँ पे लुक इन और मैच आपको समझ में आ गया कि इन सभी का यूज कैसे करते हैं। चलिए नीचे यहाँ पे दिया हुआ है सर्च का ऑप्शन है, इसमें 3 ऑप्शन दिए हुए हैं, अप, डाउन और ऑल है। देखिए यहाँ पे इस वाले रिकॉर्ड के अंदर हमने कहीं भी क्लिक किया हुआ हो, अगर यहाँ पे हम सर्च में ऑल सेलेक्ट करते हैं तो जो भी यहाँ पे हम सर्च करेंगे ये पूरे टेबल में, मतलब पूरे यहाँ पे रिकॉर्ड में सर्च करेगा कि वो कहाँ कहाँ पर है। ठीक है, पूरे ही टेबल में ये सर्च करेगा। जैसे एम्प्लॉय कोड का जो कलम है यहाँ पे मैंने बीच में क्लिक कर दिया और यहाँ से कर दिया मैंने डाउन। तो डाउन का मतलब ये हो गया कि जहाँ पे हमने क्लिक किया हुआ है उससे नीचे से फाइंड करेगा, उसके बाद से फाइंड करेगा। और यहाँ पे अप का मतलब होता है, देखिए यहाँ पे अप दिया हुआ है कि जहाँ पे हमने क्लिक किया हुआ है उसके ऊपर फाइंड करेगा। ठीक है, तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ डाउन। तो डाउन करने के बाद यहाँ देखिए फाइंड नेक्स्ट, ये यहाँ पे डाउन में सर्च कर रहा है और ऐसे ही यहाँ पे डाउन की जगह मैं कर देता हूँ अप है, तो अब ये ऊपर की ओर सर्च करेगा। ये देखिए यहाँ देखिए इसके ऊपर में यहाँ पे दिया हुआ है, इसके बाद कहीं भी वो नंबर नहीं है। तो ये आपको समझ में आ गया कि यहाँ पे फाइंड what box का यूज क्यों करते हैं। लुकिंग के अंदर यहाँ पे करंट फील्ड है, फिर यहाँ पे करंट डॉक्यूमेंट है, फिर यहाँ पे मैच में दिया हुआ है आपका any part of field, whole field और स्टार्ट फील्ड है। और यहाँ पे सर्च मैंने आपको बता दिया ये तीनों का ऑप्शन अप, डाउन और ऑल है। देखिए यहाँ पे लास्ट में दिया हुआ है मैच कैश है। मैच कैश का मतलब हो गया केस सेंसिटिव। अगर यहाँ पे किसी का भी नाम हम फाइंड करेंगे, जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे नेहा कुमारी एक नाम दिया हुआ है और यहाँ पे मैं फाइंड करता हूँ नेहा कुमारी, मैं आपको सामने दिखा देता हूँ। मैंने यहाँ पे टाइप किया नेहा कुमारी, ठीक है। यहाँ पे करंट डॉक्यूमेंट है, मतलब पूरे कॉलम में मुझे फाइंड करना है। और यहाँ पे मैं कर देता हूँ एनी पार्ट ऑफ फील्ड है, मतलब होल फील्ड कर देता हूँ, मतलब बिल्कुल एग्जैक्ट मुझे मैच कराना है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे क्या टाइप किया हुआ है नेहा कुमारी, ये स्मॉल लेटर में, और यहाँ पे जो नाम है नेहा कुमारी, देखिए यहाँ पे एन कैपिटल है और कुमारी में के कैपिटल है। तो यहाँ पे मैं फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ तो आप यहाँ पे देखना, देखिए यहाँ पे मैसेज क्या आ रहा है कि Microsoft Access finish searching the record है। अच्छा, ऐसा क्यों आ रहा है? क्योंकि यहाँ पे देखिए यहाँ पर सर्च मैंने अप किया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे ऑल करना पड़ेगा ताकि वो कहीं से भी सर्च कर सके। तो यहाँ पे मैंने एम्प्लॉय नेम वाले कॉलम पे क्लिक कर दिया, या कहीं भी क्लिक कर दूँ क्योंकि यहाँ पे मैंने लुक इन के अंदर करंट डॉक्यूमेंट लिया हुआ है। देखिए फाइंड नेक्स्ट में मैं क्लिक करता हूँ तो ये नाम यहाँ पे फाइंड हो गया, जबकि इस नाम के अंदर नेहा में एन कैपिटल है और कुमारी में के कैपिटल है और मैंने यहाँ पे स्मॉल में टाइप किया हुआ है। लेकिन दोस्तों अगर यहाँ पे मैं मैच केस के अंदर इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ, चेक कर देता हूँ, तो इसका मतलब हो गया केस सेंसिटिव। जैसा नाम हमने फील्ड में एंट्री किया हुआ है एग्जैक्ट अगर यहाँ पे हम टाइप करेंगे नेहा में एन कैपिटल और कुमारी में के कैपिटल, तभी यहाँ पे फाइंड होगा। देखिए अब मैं यहाँ पे फाइंड करता हूँ तो अब ये मुझे मना कर देगा। देखिए यहाँ पे मना कर दिया इसने, Microsoft Access finish searching the record है। तो अब मैं यहाँ पे ऐसा करता हूँ, ये यहाँ पर नेहा में एन कैपिटल कर देता हूँ, ठीक है।
यहाँ पे मैंने N capital कर दिया और कुमारी में K capital कर दिया। और अब मैं यहाँ पे फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि नाम फाइंड हो गया। तो मैच का इसका मतलब होता है केस सेंसिटिव। अगर नाम में कैपिटल लेटर है तो आपको फाइंड करने के लिए कैपिटल लेटर टाइप करना पड़ेगा। चलिए ये तो आपको समझ में आ गया फाइंड का ऑप्शन। अब दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ है रिप्लेस का ऑप्शन। आप यहाँ पे फाइंड पे क्लिक करें या फिर रिप्लेस का ऑप्शन पे क्लिक करें, दोनों में एक ही बॉक्स ओपन होता है आपका फाइंड एंड रिप्लेस का। आपके सामने आ गया यहाँ पे रिप्लेस वाला ऑप्शन। रिप्लेस के अंदर पहला ऑप्शन यहाँ पे दिया फाइंड what, जो किसी नाम को फाइंड करने के लिए होता है, तो अब वो तो आपको समझ में आ गया। इसके बाद दिया है रिप्लेस, जो भी यहाँ पे हम नाम को फाइंड करेंगे उसकी जगह कौन सा नाम चाहिए। और इसके नीचे वही सेम ऑप्शन दिया हुआ है जो फाइंड में दिया था, लुक इन, मैच और सर्च, और नीचे दिया हुआ है मैच कैसे। तो ये सब तो आपको समझ में आ गया है, बस आपको यहाँ पे मैं रिप्लेस करके दिखा देता हूँ। तो मान लीजिए यहाँ पे दिया हुआ है सुजाता कुमारी, इसकी जगह पर मुझे करना है ममता गुप्ता, ठीक है। तो मैं यहाँ पे पहले नाम को फाइंड कर लेता हूँ। यहाँ पे मैंने मैच केस भी क्लिक किया हुआ है तो कैपिटल में टाइप करना पड़ेगा। वहाँ पे सुजाता में JS capital है, तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया सुजाता कुमारी, ठीक है। तो मैं यहाँ पे फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक किया, देखिए नाम यहाँ पे फाइंड हो गया। मुझे यहाँ पे इसके नाम की जगह पे चाहिए क्या, ममता गुप्ता। तो मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ ममता गुप्ता और यहाँ पे रिप्लेस पे क्लिक कर दिया। तो देखिए यहाँ पे जो नाम है हमारा ये रिप्लेस हो गया। और रिप्लेस में और जो नीचे ऑप्शन दिए हुए हैं इन सभी का यूज कैसे करना है आपको बारीकी से समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आपको अगर आज का वीडियो थोड़ा बहुत भी अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दें और कंप्यूटर में हमेशा कुछ नया सीखने के लिए, MS access में हमेशा कुछ नया सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर दें। हमारे चैनल का नाम है technical computer classes. मिलते हैं एक नए वीडियो में। Thanks.